आपको संख्या पधिती के बारे में बतलाना है और आपको दसमला परसार के बारे में बतलाना है और घहात या और घहतां का परजय देना है तो हमको बहुत ही कम समय में और बहुत ही अच्छी नौलेज पराप्त करना जरूरी है और आप लोग अच्छी नौलेज पराप्त करेंगे जब आप ध्यान पूर्वक पढ़ेंगे जब आप पूरी तरह से केंद्रित होकर पूरी तरह से ध्यान दे करके इस चीज को देखें इस टोपिक को आप समझेगे तब ही आप आगे बढ़ सकते हैं तो मैं बीना समय गवाएं आप लोग के सब्जेक्ट पर आता हूं तो चलिए स्क्रीन बौर्ड पर क्या ता देखते हैं संख्यापत्ति के बारे में है और मे नमबर इन भी और पर नवर बोलते हैं उसके बाद फिर बास्ताविक संख्या का अपको दो मेंशनल नम्बर और इसको इर्यसाल और निगेटिव नमबर और फिर पूर्ण संख्या के लाते नेचुरल नमबर और दुसरा सुन्य जीरो का लादांगे तो हम यहां देखे पुर्मे संख्या का परिवार आ जाता है और परमेर संख्या में आपका पुर्णांग संख्या का परिवार आगिया और भीन संख्या का परिवार आगिया पुर्णांग संख्या में आपका पुन संख्या का और विनातमक परिवार आगिया प्रकिर संख्या पुन संख्या में परिकिर संख्या और सुन संख्या का परि सके हैं जिससे हम किसी बस्तु को क्या कर सके गिंती गिन सके उसको क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं देखे प्राकिर संख्या करते हैं बच्चों तो प्राकिर संख्या के बारे में आप जान गया है कि गिंती कि सारी संख्या को क्या बोलते हैं प्राकिर संख्या करते हैं और प् सबसे पहले संख्या को के बारे में जाने आब हम चलते हैं जीरो के बारे में जानते हैं जीरो क्या चीज़ है तो जीरो एक आपका पर्मेई है और यह उदासीन पर्मे है क्या है उदासीन परमे है क्योंकि इसका मात्र एक अभ्यव है जिसके कानव किया है उदासीन परिबार है इसको कह सकते हैं उसके बाद आ जाईए इसके उपर क्या है पुर्ण संख्या पुर्ण संख्या किसको कहते हैं तो पुर्ण संख्या कहते हैं प्राकिर्थ संख्या के जितने भी परिवार हैं उनके परिवार में जीरो को अगर सामिल कर दिया जाए तो वह संख्या क्या होता ह वह संख्या क्या का लाता है जी पूर्ण संख्या का लाता है तो पूर्ण संख्या है आपका हो गया इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं होल नंबर बोलते हैं और इसको सुचित क्या चीज़ से करते हैं तो पूर्ण संख्या में सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन हो गय तो जीरो हो गया पुन संख्या में सबसे छोटी पुन संख्या कौन हो गया प्राकिर संख्या में सबसे छोटी प्राकिर संख्या एक हो गया आप कोई पूछे कि प्राकिर संख्या कि सबसे छोटी प्राकिर संख्या एक कैसे है तो बाबु एक से सुरू होता है इसलिए सबसे स्धीं का सबसे बढ़ी पराकिर संख्या कुछ है तो सबसे बढ़ी पराकिर संख्या कॉन में इसका जाएगा दो सबसे बड़ी पराकिर शंख्या गिनना असंभव है या अब चले आप लोग रिनातम क्यों हम आपको पूर्णांतम संख्या में यहां देखिए पूर्णांत जो संख्या है अब हम आपको एक चीज़ बताते हैं यहां दियान दिजेगा यह आपको संख्या रेखा हो गया, यह आपका जीरो हो गया, क्या हो गया, जीरो हो गया, और इधर क्या हो गया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इधर हो गया, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, यह इधर भी अनन्द हो जाएगा, और इधर इधर जो है धनात्मक पुर्णांक और इधर क्या हो गया। झानत्मक पुर्णांग और इधर वला क्या हो गया। इसको जीरो पुर्णांक बोलते हैं क्या बोलते हैं तो इदर धनात्मक पुर्णांक हो गया इदार रिनात्मक हो गया और यह सुन पुर्णांक हो गया सुन पुर्णांग को उद्हशीन पुर्णा नगर क्योंकि इसका जिर्फ not भान के परिवार में इस लिए इसलिए इसको उदासीन पूर्णांग कहा गया है अब देखिए जब बाई और से जब बाई और से दाई की और जाने पर मान क्या होता है बढ़ता है ना जब बाई और से देखें हैं जब बाई और यौट और बामा काम है और ना की और जाते हैं तो मान क्या होता है इसे cómo घम परिंग होगया गया तो पूर्णांग में जीतने भी पुर्णांक में आपको सुन भी सामील हो गया और प्राकिर्ट संख्या जितना आपका धनात्मक है उतना प्रकिर्ट संख्या रिनात्मक में भी आ गया इसमें पुर्णांग में क्या हो गया अगर आप से कहें कि पुर्णांग संख्या अब इसको हम इस तरह से लिखें माइनस पांच माइनस आठ जीरो छो पांच आठ साथ यह सारी के सारे संख्यां क्या है पुर्णांग संख्या है, माइनस में रहे या पलस में रहे या जीरो रहे, सारी संख्या को क्या बोलते हैं, पुर्णांग संख्या बोलते हैं, सारे संख्या को क्या बोलते हैं, पुर्णांग बोलते हैं, और इसको आपको जेड या आई से दर्शा आजाता है, जेड से भी दर्सरा सकते हैं और आई से भी दर्सरा सकते हैं याद रखेगा तो आप प्रक्र संख्या जाने पूर्ण संख्या जाने गए अब आपको चलते हैं प्रमे पहले चलते हैं तो पर में संख्या किसको करते हैं पर में संख्या का मतलब क्या होता जो संख्या आणि आन्स बटा हर के रूप में हो और उसका हर गना जी रोटर जीरू हर उसका जीरू अगर नहीं होगा तो क्या कहलाएंगा पर में संख्या कहलाएंगा जयेसे में यह आपका एक दो हो गया थीन वटा दो हो गया हुआ ना फा भाट एक हो गया यह पाँच बात उठों गया न्हीं यह सारी संख्या क्या है पर में संख्या है यह सारी संख्या को क्या बोलते हैं पर में संख्या बोलते हैं यह हमेशा याद रखेगा हर ना बास्ताविक संख्या के बारे में आपको मालूम होगी अब इधार चलिए हम लोग इस तरह वाला सारी चीज़ को जनकारी ले अब सुन तो आपको बतला दिए यह उदासीन बोलते हैं और निगेटिव नंबर क्या है जितने भी जितने भी प्राकिर्थ संख्या है सारे प्राकिर्थ संख्या के परिवार में अगर उसको सारे के सारे संख्या के अंदर माइनस का चिन दे दिया जाता है तो क्या हो जाता है निगेटिव पुर्णाप हो जाता है ना क्या है जितने सारे के सारे प्रकेट संख्या है उनके आगे अगर माइनस का चिन लगा दिया जाता है घटाव का चिन लगा दिया जाता है तो सारे के सारे संख्या क्या कर लाते हैं निगेटिव नंबर का लाते हैं है और आपको अब फ्रेक्शन में आते हैं भीन क्या है जो फी बटा क्यूं के रूप में लिखा जाए उस दिन के निफाल हैं जैसे एक वता दो दो बटा चार 5 बटा चार जो ऐसा pushed क्या है अर्य पर्मेश है किसको बोलते हैं जो रूट अंडर में हो जो रूट अंडर में हो और जो आसांत हो आसांत किसको कहते हैं आसांत के मतलब जिसका मान बराबर नहीं होता कहने का मतलब हुआ कि जिस जो जो भाग देने पर मतलब बार बार रिपीट जो संख्या रिपीट नहीं होता हो जिसमें बार नहीं लगा हुआ हो तो जिसमें बार नहीं लगा हुआ रहेगा वो संख्या उसमें रिपीट नहीं होगा और जिसमें रिपीट नहीं होगा वो आसांत कहलाएगा और संख्या आसांत कहलाएगा जो अनवास नहीं होगा वह आपको अपर में संख्या होगा हना जैसे आपको कुछ उदारन दे करके हम आपको समझाते हैं देखिए अगर जो आपको अपर में संख्या में लिखा रहा है एक दसामलब समझात जेबाद डवह् जीरोएक डि डावट डावट रहा ह क्या तो यह आपका आपको संख्या हो जाएगा पर में यहांद रखिएह और देखिए अब पूर्रा भीरती नहीं यहendar तो इस तरह से जीरो बढ़ते चला जाता है ना तो इस अस्थिती में संख्या क्या कर लाएगा आपर में संख्या कर लाएगा और आपर में संख्या रूट में भी होता है जैसे रूट टू रूट थीरी रूट फाइब रूट सेवन रूट इलेवन और इसका सबसे बढ़िया फाई एक मान है जिसको आप पर में संख्या कहते हैं पर में संख्या का मान एज दसमलतीन एक चार के लगभग निकाला गया है अगर आप कहिएगा कि सर पाई को आप पर में संख्या कहते हैं तो बाइस बटा साथ क्या है तो बाइस बटा साथ जो आपका पर में संख्या है क्योंकि पाई का मान लगभग में बाइस बटा साथ आता है और इसका आज तक कोई ऐसा का नित्तग नहीं है जो कि पाई का मान निकाल सका है इसको आप जानेंगे कालपनिक संख्या किसको काते हैं इसके बारे में जान लिजिए अभी आप लोग नहीं पढ़ रहा है लेकिन आगे जाइएगा तो कलपना करने वाली संख्या पढ़ सकते हैं जेसे आप लिखते हैं तो इसके आगे अगर Pas Rave तो यह मैनने संख्या जाती है क्या आजएती है क्या आ potatoes संख्या में आजाती है तो हम आचा करते हैं कि आप संख्या पर्सांथ क्लपना किशन आंगे आगे लेकर का स्क्रिन बोट पर चलिए बच्चों अब हम देखते हैं दसम्लब संख्या क्या है दसम्लब संख्या डेसिमील नंबर डेसिमील नंबर में हम जानते हैं कि दसम्लब परसार उसका दो तरस से होता है पर सभी म्यिनो कॉछ को क्या पर उद्हों हैne जो ड्yorum होते हैं इते होते हैं कि होते हुए दो तरह के होते हैं दशी का kia continuous युद्हू गहिया दो तरह के होते हैं एक सांटा वर्ती होता है और एक असांता और किम एक सो और डूसर रहार जैसा नाम वैसा काम होता है जो मतने सांथ है और असांत है, जो बिल्कुल असांत है, तो असांत दो अवर्ति होता है, असांत का भी दो तरह क्या वर्ति होता है, क्या होता है, एक असांत अवर्ति होता है, एक क्या होता है, असांत अवर्ति होता है, और दूसरा क्या होता है, असांत अवर्ति, एक जो होता है, आसांत अवर् होता है तो इसके बारे में अब हम जनकारी लेंगे और बहुत ही फटाक दबर च्टार्ण किसको कहते हैं तो सांत होता है। अगर 10 हम लोग निकाल रहा है और उसमें आपका स्यस क्या हो जाए जिरो जाए तो दसांबलब में उसका परसार संत हो जाएगा और सेंस बाट जाता तो आसंत कहलाएगा जैसे मांगये एक deux है टीन बटा पांच थ संख्याओं को नुकाल करें हम देखते हैं एक वटा नियूसी rat तो एक स्यंस में बढ़ी रहेगा तो साम्मलब बचा इसं का उतर आ गिया कितना जीरो देस्ट हो गिया यह घुंकि पूरा-पूरा कट गया इसमें नहीं बचा आप देखिए इसमें क्या चीज है अब आपका question रह जाएगा अगर आप हम लेते हैं एक बटा 3 एक बटा 3 एक बटा 3 को जब हम लेते हैं तो यह 3 में 1 से भागा देंगे क्या करेंगे 3 में 1 से भागा देंगे तो 3 इक आए नहीं कटेंगा ना तो 0 दे देंगे जीरो दे देंगे तो क्या आजाएगा तीन आजाएगा तो तीन ती आई नो एक जीरो तीन ती आई नो एक जीरो तीन ती आई नो इसमें हम क्या चीज़ अनुबब करते हैं कि जब भी हम लगाते हैं तो बार-बार हमको एक क्या होता है बाच जाता है तो जब बार-बार एक बाच रहा है तो क्या करेंगे इसका मान क्या हो जाएगा इसको लिक सकते हैं जीरो दसम्लब तीन पर बार लगा दिजे रेकरिंग लगा दिजे ना तो यह जब बार-बार जब आरहा है रेककरिंग लगा हुँन रहे वार बार आना इसमें रेक्रिंग बार बार आ रहा तो आपका क्या हुआ ओग्या और जब बार बार नहीं आएगा जैसे कि आपको अगर लिखा रहे है क्या लिखा रहा है देखिए बताते हैं अगर आपको इस तरह से कोशन आभे अथी रहे कि बताईए कि यह आपका दसंब्लब परसार कैसा है तो इसमें देखिए अगर रहे एक दसंब्लब एक जीरो एक जीरो डबल जीरो एक ट्रीपूल जीरो एक इसमें कहीं नहीं दसंब्लब नहीं बढ़ता जा रहा है तो इसका यंद नहीं है यह क्या हो रहा आनरा भीरती काने का मतलब नन रेकरिंग कोई point नहीं दोर आए जा रहा है क्या हो रहा है कोई point नहीं दोर आए जा रहा है ठीक ना जब कोई point नहीं दोर सेस जीरो हो जिसका हमेशा सेस जीरो हो है ना तो यह आपका एक सेस बच गिया और इसमें सेस नहीं बच रहा है यह पॉइंट आपका रेकरिंग में आ रहा है तो यह रेकरिंग वहला यहां आ जाएगा और जो यह नन रेकरिंग है वह आपका यहां आ जाएगा और यह सब जो पुर्ण कट रहा है कुण रूप्से कट यह सब देख रहा है। ना..सांथ जो पूरा पूरा कट गिया इस तरह से रेकरिंग आ रहा है वह आपका रेकरिंग हो जाएगा और आसांथ जो आना परटी हुआ जिसका इस तरह का मान रहे वह आतो हो जाएगा mean है चलिए घहात है की तरफ चलते हैं रहा है घत और घतांक AMY का मतलब होता किसी संख्या का द्हात निकालना इसको इंगल Quand पावर इसमें क्या बोलते हैं पावर इस कि पावर मतलब सक्ति घात जहातां गातांक का मतलब क्या होता है घात जोड आंक मतलब जितना घात रहेगा उतना पर पावर आंक में हम दे देंगे जितना घहात रहेगा उतना का पावर हम क्या देंगे अंग में देंगे ठीक है जैसे एम पर पावर एम है और इन पर पावर न है इसको इसी तरह से पावर पढ़ते हैं न जी तो घहात मतलब क्या हो गया जैसे आपको पहणा जैसे पढ़ेगे यह सब एक सी चीज है तीनों ये इंगली सब्थ वा, और यह आपका हिन्दी घहत और घहतांक हिंदी हुआ तो इसमें कहता है एक कोई चर्माने है और उसका पावर हैंब और आपह यह मैं ब्ल मतलग हुआ हैं अगर अगर ए बराबर हम 5 दो 5 पर पावर हैं नो यह पावर हैं यह दो फ। और पांच पर पावर कोई याओ रहेगा Ona पर पांच पर न भर वख अगा यह पांच पर प्स पर पावर फेन बराबर क्या और एसे का मतलब गश्यार यह लिवा Three दिए Som Loses पर यहाँ देखें इय बराबर फांच आ या पर पांच रफ पांच कितने था जो कार दो और यहां बराबर कतना हो जाएगा तो इसको आप इस तरफ लिखेंगे तो क्या लिखेंगे पांच पर पाबर यह जूट जाएगा दूजोड तीन और 5 पाबर तीन बराबर पाबश और यहेगा तो देखते हैं क्या सही बात है तो 5 को दूबार लिखना 5 को क्या लिखना है दो ना records और 5 को я एक दू तीन चार 5 आन्य इसको पावर 5 पर पावर 5 बराबर 5 पर पावर 5 इस तरह से आप समझ गया होगे अब देखिए अगर यहीं चीज है इधर दो है न बराबर क्या है तो यह सब्सक्राइब यहां क्या लिखेंगे यहां क्या लिखेंगे यह बराबर क्या मॉपाबर युटार तीन तो तो यहाँ क्या लिखेंगे एएम पर अब गुने 3, ठीक ना? यहीं हो गया अब यहाँ देखिए आपका कितना हो जागा? तीन दूना छो पांच पर पावर कतना हो गया शाओ हो गया अब यह क्या है अब आप तीन बार आओ इसको लिखेगा क्या लिखेगा तीन पर तीन बार आओ तो क्या हो जाएगा एक दो तीन चार पांच यहां भी हो जाएगा अब एक दू तीन चार पांच छो चाह हो गया अब यहां क्या यहां देखिए यहां 5 गुने 5 क्या बार लिखना थीन बार लिखना है तो 5 गुने 5 यह बार हो गया 5 गुने 5 दो बार हो टरो तेन चार पांच और यहां च्छो辉खेंगे अब इसको गिए तो बराबर आता है एक दो तीन चार पांच उस तरह से समझ गया है कि इसमें घृत गुक्णा में रहे तो गहत क्या होता गुणा हो जाता क्या हो जता हो क्या ऑप पर न कतना हो तेन आप हैं जो यह चेंगें ए ए घटाव ए ए एम भाटव एन तरह एम बराबर कितना हर तो दो में तीन को घटा देंगे कि निया कितना जाएगा यहां देखिए यहां हो जाएगा और छेंगा फांस पांच वो जो जाएगा यहां पांच गुने पांच हो जाएगा ठीक ना क्या हो जाएगा पांच पर पाँबर Short Am कॉर। पसुछबधाल 25 अपने पचीश से क्षालिखेंग ब्राबर 국arts पर मääना음 तो यहां देखिए फान्च इधर क्या हो गया एक पांच आया और धात जो है जो है और पांच पर माइनस इधर हो जाएगा अब पलस में पॉइंट हम आपको देदेगे यह अगर एब बराबर 5000 माना ये बराबर पांच माना बी बराबर आठ माना और सी बराबर तीन माना ठीक ना यह पलस के उदारन से भी हम आपको एक समझाने का कोशिश करते हैं इसको समझिए तो ए पर पाबर एम है तो आप क्या ए बराबर पांच माने है तो ए पर पाबर आठ हो गिया और आपका इसको जो है एम माने है और इसको एन माने है तो ए पर पाबर आठ हो गिया एम बराबर आठ हो गिया न जी और इसके फिर नीचे क्या है ए ए का मान पांच है एन बराबर तीन माने है ठीक ना बराबर क्या हो गया ए पर ए यह आनि पांच एम बराबर आठ अगहटाव पावर म इस तरह से में लिएक सकते हैं एक ढूर्ट में हम से में इसको थोड़ा सा समझने कोसिस किजिएगा तो एक दो यह तीन हो गया ठीक ना अब यह तीन गो कट बरावर पांच पर पावर पांच अब यह आपको क्या करेंगे एक दू तीन गो कट गया तर पांच अब देखिया अगर इस तरह से रएगा है तो हम क्या करेंगे यह पर बावर 5 यह पर पावर 5 और बी बी पर चाही आ हैं रीख देते हैं A ब्राबर 5 माल लिए ब्राबर 6 माल लिए और दो माल doc अभी इसको बेठा दीजै इसकोडीजा औरेंस कोई लिकप नहीं है इसको अरवर से पठाई प्स पावर 5 यह बठा दीजिया रहसे बराबर है भी यह तंद क्वाइब किआ एक इतना वे बराबर है भी 2009 तो पर पावर यम हो जाएगा तो इसको चाने का मतलब हुआ कि आग पांच गुने पाँच जो हो गुने छाव गुने 6 लिखियगा तो कि दुव्ध कैसे आप सुलग जाहागुना करने में हां ध्यान दीजिएगा इसको एत्से कर लिजिए इसको इससे कर ली जिए ठीक ना अच्छो इतना हो गया शौपके टीज अब उने को ले करके थांक यू सो मज़ जाए